तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Ride BNB actual में है क्या और कैसे यहाँ पर जो लोगों के दोरा बताया जाता है कि यहाँ पर इस प्रोजेक्ट में मातर दो डॉलर के BNB से जॉइन करके आप 35,000 BNB तक कमा सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो में पूरा प्लान को समझते हैं और बारिकी समझते हैं और इजी वे में समझते हैं तो दोस्तो वेलकम दा वर्ल्ड फर्स्ट कम्मूनिटी विल्डिंग प्रोग्राम वो ओपी ब्लोक्चेन मतलब हमारा जो प्रोजेक्ट है यह ओपी ब्लोक्चेन को यूज करेगा जो बाइनेंस का ही एक ब्लोक्चेन है बाइनस का ही नेटवर्क है जो काफी फास्ट और काफी सेफ और सेक्यूर होता है तो चलिए हम सीधा प्रोजेक्ट के उपर आते हैं यहांँ पर बताया हुआ है तो इसके उपर हम नहीं जाएंगे क्योंकि यहांपर जो टेक्निकल एज्यूकेशन होता है वो डेली के डेली दो टाइम किया जाता है तो वहांपर अगर आएंगे तो सारा कुछ बताया जाएगा लेकिन हम यहांपर नीचे बात कर लेते हैं एडवांटेज क्या है स्मार्ट कोंटेक्ट हो स्मार्ट कोंटेक्ट का प्रोजेक्ट हमें क्यों करना चाहिए और स्मार्ट कोंटेक्ट का प्रोजेक्ट से करने से में बेनिफिट क्या होता है तो यह सारे जो देख रहे हैं एक 11 तरह के बेनिफिट है जो आपको यहाँ पर जानना ज़रूरी है सबसे पहली बात कि यह जो project होता है smart contact और हमारा जो ridebnb का project है यह honors free है मतलब कि इस project का कोई honor नहीं है automatic यह project run करता है सिर्फ सिर्फ smart contact के उपर deploy कर दी जाता है और वहाँ पर चलता रहता है इसका कोई administration नहीं है इसका कोई immunity code को जो सो hack and crack नहीं कर सकता है payout सबसे बड़ा important होता है कि किसी भी company में आप join करते हैं तो payout काफी ज़्यादा माइन रखता है लेकिन यहाँ पर आपको payout request करने की ज़रूत नहीं है जो भी आपको commission होगा जो भी आपको income होगा विदिन सेकेंड में automatic आपको wallet में credit हो जाएगा चाहिए आपका wallet trust wallet हो metamask का हो या token pocket का हो या फिर कोई भी और decentralized wallet हो वहाँ पर automatic credit हो जाएगा fully decentralized है instant payout है जैसे मैंने पहले बताया था payout कभी भी दीन हो या रात हो 24 into 7 आपको payout की कोई tension नहीं है इसका है global reach इसका एक project में आप इंडिया से हैं पाकिस्तान से हैं नेपाल से बंगलादेश से हैं या फिर world के किसी भी कोने से हैं जहां पर ये decentralized concept run करता है cryptocurrency run करता है दुनिया के किसी भी कोने से आप team बना सकते हैं join करा सकते हैं और join हो सकते हैं नेक्स्ट बात करता हूँ तो ये stable compensation plan है ये plan एक बार अगर बन गया तो इस plan में कभी कोई change नहीं होता और हमेशा ये stable ही रहता है इसमें से आपका management का कोई control नहीं होता है जैसे पहले बताया था decentralized है तो management का यहाँ कोई interfere नहीं होता है इसके बाद autonomous operation होता है automatic operation होता है और ये जो project run कर रहा है ये OP BNB blockchain के उपर run कर रहा है OP BNB blockchain क्या है इसके उपर आप YouTube में search करेंगे बहुत सारी जनकाज दी गई है तो उसको भी जाकर check out कर सकते हैं और ऐसे भी हमारे जैसे पहले बताया था कि daily का daily technical session जूम में आपको यहाँ पर educate क्या रहता है बताया जाता है centralized, decentralized क्या है OP blockchain क्या है OP network क्या है तो आपको यहाँ पर educate भी हो सकते हैं और educate होने के साथ साथ earn भी कर सकते हैं that means learning के साथ साथ earning भी BNB क्या है तो दोस्तों जो लोग crypto market में काम कर रहे हैं crypto work कर रहे हैं यह trading कर रहे हैं exchange के साथ जुड़े हुए है उनको अच्छे से पता है कि BNB क्या है कल क्या था और आज क्या है बात करता हूँ BNB जो coin है Binance का अपना coin है और फाहले जो start हुआ था मातर 10$ से भी कम में start हुआ था और अभी यह highest जो है 800$ से पहुँचके भी 500$ के आसपास learn कर रहा है और जैसा कि expert के दोरा बताया जा रहा है कि 2025 के अंदर एक BNB का coin जो है वो 2000 से लेकर 3000$ होने वाला है और 267 में यह anyhow 5000$ के आसपास पहुँच सकता है क्योंकि अभी जितने भी coin market के coins है उन सारे coins में top 3 के अंदर आता है एक टाइम यह top 50 के अंदर भी नहीं आता था लेकिन अभी top 3 के अंदर आ रहा है तो इसका use है कि इसका fast जो है transition काफे ज़्यादा fast है और यह Binance Smart Chain जो है world का एक पहला smart chain था जिसमें काफी ज़्यादा gas भी कम कर दिया था और fast transit होता है इस coin को use जो है वो आपका staking में use किया जाता है आपका जो है Binance ecosystem में use किया जाता है जहां से D5 में और decentralized application को develop करने में मतलब कि बहुत सारे इस coin का use है और इसी use के वारण इसका जो इस coin का demand global market में काफी ज़्यादा है और लोग काफी तेज़ी से इस coin को acquire करना चाहते है और इस coin को future के रूप में देखते हैं जहां से Ethereum के बाद ये number third पर है और इसमें से कोई दोराई नहीं है कि आगे चलके इतना इसका use है इतना इसका fast transaction इतना इतेज़ी से develop कर रहा लागलग sectors में जो आगे चलके sure है कि वो Ethereum सा भी आगे निकल जाएगा इसलिए आपको जितना ज़्यादा maximum हो crypto portfolio में BNB को रखना ही रखना चाहिए और अपना BNB का portfolio को in future में आप जितनी तेज़ी से बढ़ा सकते है वो आप बढ़ा लीजे BNB का structure बताया गया है BNB का history बताया गया है यह coin market cap का graph है जहां से देख सकते है कि BNB का listing जो है वो चार नंबर में तीसरे नंबर में चुकि यह coin नहीं मानेंगे यह stable coin है जहां से trading के लिए यूज किया जाता है तो coin तो हमारा bitcoin है Ethereum है और तीसरे नंबर पर यहां पर BNB है चुकि यह इसका market cap जादा है transaction के लिए यूज होता है trade के लिए यूज होता है तो इसलिए third number पर है बाकि के coin की मामलें देखेंगे तो third number पर हमारा BNB है जो आप यहां पर देख सकते हैं current में अभी यह लगवा 500 के डॉलर के आसपस price चल रहा है कल के rate में गिरा था आज जो इसलिए प्राइस काफी तेजी से बढ़ना start हो गया है इसका graph देखेंगे तो graph हमेशा से उपर की तरफ जा रहा है और जैसा हम पहले बताया था anyhow BNB का price आगे चलके आपको 5000 डॉलर से भी ज्यादा cross करने वाला है price chart को PDF में और भी clear दिया हुआ है आज जो जनवरी 2024 में इसका price था यह देखें आपका यहां पर price जो दिया हुआ है यह जनवरी 2024 के अंदर का price है जो 593 डॉलर के आसपस था और यहां पर highest जो गया था जनवरी में यह 720 डॉलर के आसपस गया था 2024 के अंदर मतलब पिछले 6-7 मेने पहले इसके बाद यहां पर कुछ और clear करेंगे नीचे दिया हुआ है जनवरी 2022 के बाद करता हूँ तो यहां पर यह 511 डॉलर के अंदर कर रहा था highest जो है वो 533 डॉलर गया था चलिए और नीचे जाते हैं यह है माई 2022 यह open हुआ था सबसे low जो था 377 पर हुआ था highest जो 612 डॉलर गया था थोड़ा सा और पीछे आते हैं तो यहां पर देखिए यह है अगस्त 2020 इसका देखिए स्टार्टिंग जो हुआ था 28 डॉलर से हुआ था और यह जो highest जो 26 डॉल गया था मतलब कि 4 सल के अंदर देखेंगे तो कितना गुना बढ़ा है 20 डॉलर से स्टार्ट होके लगवर 750 या 800 डॉलर दर पहुचा था तो कह सकते हैं कि इस कोईन का प्रोजेक्ट जो है कितना स्ट्रोंग है फ्यूचर कितना स्ट्रोंग है अगर आपने 2020 में कुछ कोईन 10, 20, 50 कोईन अगर बाई की होते तो आज के टाइम में आप उस पॉर्टफोलियो का क्या स्टेटस होता ये खुद आप इमेजिन कर सकते हैं BNB का फ्यूचर क्या रहेगा ये प्रेडिक्सन यहाँ पर बताया गया है जो आप देख सकते हैं अलग-लग मार्केट के अनालसिस जो है जो क्रिप्टो में ट्रेड करते हैं जाइंट इन्वेस्टर जाइंट ट्रेडर्स हैं उनके दोर जो एक्सपेक्ट किया गया था वो इनने काफिक करीब पहुंचे दो हजार चोबिस में जैसा पहले बताया था 2030 के आसपस में यह जो है एनिहाव 10,000 डॉलर के आसपस यह एक BNB का प्राइस टच कर सकता है तो ऐसे में अगर आपके पास गलती से भी आज के टाइम में 1500 यह 2000 BNB है तो आपको 2030 में देखिए अगर एक BNB के प्राइस 10,000 से भी उपर चला जाएगा तो आपका crypto portfolio कितना बड़ा होगा और आपके पास wealth कितना बड़ा generate होगा यह आप खुद imagine करके देख सकते हैं वही जी यहाँ पर बताया हुआ है कि अगर आपने 2009 या 2010 के आसपस में Bitcoin को miss कर दिया था Ethereum को miss कर दिया था तो हमारा जो तीसरा number top third का जो है BNB coin वो आपको miss नहीं करना चाहिए जैसे भी हो जिस project से हो आपको यहाँ पर maximum BNB को earn करना चाहिए तो हमारा जो project है जहां से आप 3,000 से लेकर 5,000 से भी जयादा का BNB earn कर सकते हैं तो चलिए अब हम सीधा project के उपर आते हैं OP BNB के बारे बताया हुआ है कैसे काम करता है तो यहाँ पर details बताया हुआ है part of the BNB chain ecosystem है efficiencies का lower transaction fee है इसका transaction fee काफी कम लगता है depth wallet को support करता है इसके बड़ decentralized application के मुझे से develop किया गया है तो यह सारा BNB के है OP BNB का details दिया हुआ है दोस्तों बात करता हूँ ride BNB में join करने के लिए आपको wave 3 का decentralized wallet को आप use कर सकते हैं उस wallet में एक wallet है Cepal इसके बारे में जानते होंगे यह पहले hardware और अभी भी hardware wallet को use करता है बट अभी इसका software wallet भी आया है जिस जो wave 3 का wallet है decentralized है जहां से आप इसको join कर सकते हैं इसके साथ साथ अगर आपके पास trust wallet है तो उससे भी join कर सकते हैं Meta mask है तो उससे भी join कर सकते हैं token pocket का wallet है उससे भी join कर सकते हैं मतलब कि जो भी decentralized wallet है Dapp browser को इनेवल कर Dapp browser वाले wallet होते हैं उस wallet को आप यूज करके यहाँ पर जॉइन कर सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं इसमें अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो कैसे स्टार्ट करना है जैसे पहले मुने बताया था कि यहाँ पर जो आपका स्टार्टिंग फी रहेगा वो BNB में रहेगा 0.0044 BNB जो इस का प्रोसेस देख लेते हैं कि आपको जोईन करने के लिए करना क्या होता है सबसे पहला स्टेप में आपको जोईसो डाउनलोड जोईसो वेब 3 का वालेट डाउनलोड करना होता है चाहे तो आप ट्रस्ट वालेट जोईन कीजिए सेपल कीजिए मेटामास कीजिए या फिर έटwork से आपको वालेट को top-up करना होता है आप जितनी से जोइनिंग के साथ 2 डॉलर से चाथ डॉलर से आठ दॉलर से दश गर से जोइनिंग के साथ जितना पैकेज लेना चाहते है उतना एमोंट जो भी आपको pocket allowed करता हो उसी के according आप यहाँ पर जॉइन कर सकते हैं तो अपने wallet को top up कर लीजेगा BNB को आप जो इसो Binance से भी बाइक पिर सकते हैं या फिर आप swap भी कर सकते हैं यह सारा process आपको हमार technique session बताया जाता है तो अगर यह process आपको नहीं हाता है तो आपने direct upline या फिर किसी upline से आप बात करके वो process आप कर सकते हैं या फिर zoom में जो आपको सिखाया जाता है उसको live session में जाकर आप सीख सकते हैं पूरा आपको वहाँ पर practical करके दिखाया जाता है इसके बाद तीसरा option के बात करता हूँ आपको अपने upline के थुरू एक referral link मिल जाएगा उस referral link को आपने dev browser में paste करके आप वहाँ पर join कर सकते हैं जैसे join करेंगे आपको भी अपना referral link मिलेगा उस referral link को आपने team में share करके वहाँ से जितना ज़्यादा आप team बना सकते हैं उतना ज़्यादा आप BNB को earn कर सकते हैं बस simple सा यह steps है इसी steps को follow करके आप यहाँ पर join कर सकते हैं इस slides में future of ride BNB का ब्लोक्चेन है उसका future क्या है तो यह blockchain coin and dex NFT project trading platform बहुत ही इसका bright future है और काफी ज़्यादा project के उपर काम कर रहा है अब चलिए joining के package की बात करता हूँ कि अगर आप ride BNB में join करते हैं तो joining का क्या क्या package है वो यहाँ पर देख लिजिए जैसा पहले मना starting बताया था कि आप जो है मात्र 0.004 BNB से start कर सकते हैं जिसका नाम है beginner लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान चेनिक चीज़ है अगर आप चाहे तो starting के साथ ही सारा package बाई कर सकते हैं जहां तक आप बाई करना चाहते हैं वहां तक आप बाई कर सकते हैं इसमें से कोई limit नहीं है कि आपको सिर्फ joining करके ही बाई करना है सिर्फ starting package ही करके आप यहाँ पर काम करना है आप चाहे तो starting का 3 package बाई कर सकते हैं ये भी बाई कर सकते हैं beginner का beginner का बाई करने के बाद आप यहाँ पर next जो है वो भी बाई कर सकते हैं influencer का फिर next achiever का बाई कर सकते हैं 3 package के साथ start कर सकते हैं चार package के साथ start कर सकते हैं, पांच package सा start कर सकते हैं, अब कहेंगे 4, 5, 6 या फिर 12 package को start करने से हो benefit क्या होगा, benefit यह होगा कि आपके down में अगर कोई बंदा आपके किसी level में अपनी ID को 3, 4, 5, 6 या उससे आगे के level से upgrade करता है, तो उसका जो 100% benefit मिलना है, वो आपको तभी मिलेग जब आपका package पहले से buy रहेगा, suppose कीजे कि आपने join किया और आपका ID सिर्फ और से beginner में है, लेकिन जिसने को आपने refer किया अपने down में, वो तीसरे level में कोई बंदा अपना तीसरा level को upgrade करता है, तो उससे जो आपको 100% मिलना वो आपको नहीं मिलेगा, इसलिए नहीं मिलेगा उतना package से आप join कर सकते हैं, ये total आपके पर depend करेगा कि आपको कितना package से join होना है, लास्ट में यहाँ पर एक तीन package जो दिया है, icon, legend and imperial, ये बड़ा amount है, जाइदा investment लगेगा, लेकिन यहाँ पर अगर इस package से साथ buy करते हैं, इस package के साथ इस system में आते हैं, तो इस package के साथ, देवन के साथ company का एक पूरे के पूरे turnover का एक छोटा से amount आपको दिया जाता है, जिसको हमनों royalty income कहते हैं, company जितना का भी turnover होता है, उस turnover से एक percentage निकालता है, उस percentage को ये तीनों को यहाँ पर divide करके बांट दी जाता है, जो आपको एक passive income होता है, जो आप सीधा आप company के थुर 100% आपको direct income मिलेगा, suppose कीजिए कि आप यहाँ पर है, आपने किसी को direct किया, तो यह जब जैसे अपने ID जोइन करता है, तो आपको यहाँ पर 0.004BNB instant मिल जाएगा, फिर दूसरा direct करते हैं, तो वो ID यहाँ right side में set हो जाता है, और उसका भी 100% मिल जाएगा, तीसरा जैसे आ आप यहाँ पर set करते हैं, तो इसके left side में यहाँ set हो जाएगा, फिर चौथा जैसे right करते हैं, इसके right सर्में यहाँ left हो जाएगा, पाचमा जैसे करते हैं, यहाँ set हो जाएगा, और वो सारा benefit आपको 100% direct का मिल जाएगा, लेकिन जो setup होगा, वो आपको top to bottom and left to right यहाँ पर भी ज्यादा का यहाँ पर earn कर सकते हैं, यह कैसे काम करता है, यह simple way में समझिए, आप जैसे join करते हैं, आपका package beginner होता है, 0.004 से होता है, जैसे आप जितने लोग को refer करेंगे, हर referral से जो है, आपको 0044 BNV मिलेगा, उसके बाद आपके second level में, आपके second downline में, जो भी लोग य BNV लगता है, और आपका total income यह होता है, उसी तरीके से आपके third level में, कोई achiever का rank जो है, तीसरा रेम को upgrade करता है, तो उससे आपको हर एक बंदे से 0.01 to BNV मिलता है, total income आपको 0.096 BNV होता है, next level में upgrade करते हैं, तो यह आपको 0.02 for BNV upgrade में जाता है, और आपका total income जो होता है 0.072 BNV होता है, तो इस तरीके से यह अलग लोग level में divide किया हुआ है, जिस level में आपको यह upgrade होता है, उस level के आपको मिलेगा सब्सक्राइब करता है, तो आपको जो हर एक बंदे से 6.144 BNV जो है, वो आपको मिलता है, और total आपके नीचे जो है, वो 4,096 लोग आते हैं, ज जो है नीचे आपको double होता है, तो जैसा कि एक बंदे से 6.144 BNV मिलता है, तो इतना करितना multiply कर देंगे, तो total BNV जो आपको earning होगा, 25,165.824 BNV earning होता है, इस में आपको upgrade करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह सबसे last rank है, और यहाँ पर आपको सारा का सारा benefit आपको मिल ज जाता है, कि हर एक joining से आपको 0.004 BNV आपको मिलेगा, अगर दो लोग होते हैं आपके level 1 में, तो आपका income यह हो जाता है, उसी type से level 2 में, जैसा कि आपको पता है, हर एक joining से, हर एक upgradation से आपको 0.006 मिलता है, तो number 4 लोग रहेंगे, तो 4 लोग से आपको 0.024 BNV मिलता है, इसी तरीके से level 3 में, जैसा कि हर एक upgradation से आपको मिलेगा 0.012, आप पर मान के चलते 8 लोग हैं, तो 8 लोग से आपको total मिलेगा 0.048, और इसी तरीके से आपको पूरे को पूरे 12 level के income मिलेंगे, यहाँ पर structure में बताया हुआ है, जो समझना आपके लिए काफी आसान हो जा यहाँ पर जो लोग भी join करेंगे, अगर यह direct है, तो आपका यहाँ पर direct 100% मिल जाएगा, ठीक है, तो जो भी आप जितनी भी direct करेंगे, आपका यही structure में यहाँ पर state होने वाला है, यह जो structure है, इसी तरीके से बनता चला जाएगा, यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर इस जाएगा, फिर direct करेंगे, फिर यहाँ आएगा, फिर direct करेंगे, फिर यहाँ आएगा, फिर direct करेंगे, यहाँ आएगा, फिर direct करेंगे, यहाँ आएगा, फिर direct करेंगे, यहाँ आएगा, मतलब कि जहाँ जहाँ direct करते चला जाएगे, इसी structure में आपका यहाँ पर सजदा चल मिलेगा थर्ड लेबल में जो भी अफ्ग्रेट करेंगे उसका साथ से लेकर 14 तक आपको इंकम मिलेगा फॉर्थ लेबल में जो है 15 से लेकर 30 तक जो इस इनकम हो आपको आएगा फिप्त लेबल में 28 से लेकर साथ से लेकर 14 तक मिलेगा तो आप यहां पर देखिए साथ से 14 कहां तक होता है ठीक है साथ से 14 रहेगा वो यहां रहेगा ठीक है तो इस लेबल में आपका जो भी जो भी जो भी अपग्रेडिशन रहेगा उस लेबल का तभी आपको यहां पर इस लेबल का मिलेगा ठीक है से आपको फोर्थ लेबल मिलेगा तो यह आपका मालो थर्ड लेबल है तो फोर्थ लेबल इसके जश्ट नीचे रहेगा तो जश्ट नीचे वाले लोग जब अपना चौथा लेबल को अपगरेट करेंगे तो उसका 100% बेनिफिट आपको मिल जाएगा तो वही जिए यहाँ पर 12 लेबल तक अपना आइडी को चाहते हैं उसका अपग्रेडिशन का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपका आइडी उस रेंग में अपग्रेड होना चाहिए या फिर उससे उपर का होना चाहिए अगर उससे नीचे का आपका आइडी अपग्रेड है तो फिर वो आपको benefit नहीं मिलने वाला है उसका benefit जो मिलेगा वो उपर अस्पील कर जाएगा जहां भी जिस level को apply को मिलना होगा वो मिल जाएगा अब दोस्तों system ने यहां पर एक और income को include किया है जिस income का नाम है royalty income यहां पर system के दोरा royalty income भी दिया जा रहा है वो कैसे दिया जा रहा है जो आप देख सकते हैं यहां पर last third जो package है last जो सबसे नीचे आपका दसवा एगारवा और बारवा आइकन है legend है imperer है अगर यह आपने id को upgrade किया हुए है तो आपको जो benefit मिलेगा यह company के total turnover का 0.3% निकाला जाएगा तो यह distribute कर दिया जाएगा जो लोग इस आइकन रेंक में है वो सारे लोग को समान से distribute कर दिया जाएगा मालो legend में अगर इसने अपने id को upgrade किया है तो उसको 0.35% मिलेगा imperer को किया हुआ है तो उसको भी 0.3% मिलेगा अगर तीनों को किया है तो यह तीनों income जो है आने कि 9 BNB तक income हो जाएगा तब यह मिलना आपको बंद हो जाएगा तो उसी तरीके से यहाँ पर देख लिजे जो भी आपका package है उस package का डेट गुना उस package का जब तक डेट गुना नहीं होगा तब तक यह royalty आपको मिलता रहेगा डेवन से भी royalty ले सकते हैं अगर आपका package अपगेट कर लेते हैं तो अब दोस्तों यहाँ पर इस slide में बताया हुआ है कि हमें ride BNB को क्यों join करना चाहिए आज market हो बहुत सारे project है लेकि ride BNB है क्यों तो यहाँ पर दोस्तों मैं clear करना चाहता हूँ ride BNB में ऐसी ऐसी systems है जो आपके दूसरे projects में नहीं मिलेगा एक से लेकर 7 तक है दिया हुआ है सबसे पहला यहां करें decentralization जैसा कि आपको पता है कि आज के market में decentralized जो project होता है या plan होता है वो काफी ज़्यादा safe माना जाता है secure माना जाता है क्योंकि यहां पर किसी central authority का यहां पर कोई interference नहीं होता है कोई किसी तरह की यहां को tension नहीं होती है दूसरी बात है decentralized concept में आप काम करते हैं ride BNB में काम करते हैं तो यहां पर आपको transparency देखने को मिलता है transparency that means जो भी आपका transaction होता है वो traceable होता है आप कोई भी public domain में जाकर देख सकते हैं कितना ज्यादा transaction हो जाए कितना ज्यादा जिसना fund जो transfer हो रहा है सारा कुछ आपको दिखता है कोई भी बंदा जो कर जाकर इसको देख सकता है smart contract को detail खोल के देख सकता है चेक कर सकता है तिसरी बात करता हूँ इसमें security जो है काफी ज़्यादा strong होता है क्योंकि blockchain technology वो काम करता है बट यहाँ पर cost जो है वो मात्र नाम मात्र gas भी लगता है जो आपको सबसे ज़्यादा कम लगता है वो है ridebnb में क्योंकि इसका technology यूज किया आता है opbnb यूज किया जाता है क्योंकि यहाँ पर trust build करता है community के उपर जो ridebnb में आप trust कर सकते हैं और trust करके यहाँ पर आप काम कर सकते है नेक्ट बात करते है advantage of ridebnb matrix ridebnb का क्या advantage है क्या यह matrix है तो सबसे पहली बात है यहाँ पर advanced smart contract with unique features यह अपने आप में unique features है क्योंकि इसका distribution इसका transparency इसका project जो काफी ज़्यादा unique है जिसके कारण ridebnb खुद में लोगों को अपनी तरफ attack करता है दूसरा है innovative business model इसका business model भी अपने आप में innovative है matrix plan page people as every sales matrix plans का unique है जिसमें से आपको हर एक sales के उपर income मिलता है में matrix ऐसा सजाया गया है अगर कोई लोग यहाँ पर कोई sponsor नहीं करता है तो भी a spillover से यहाँ पर उसको अच्छा income आ सकता है इसके बाद matrix पे those who don't receive a spillover जो लोग a spillover नहीं भी पाते हैं वहाँ भी इस matrix में उसको benefit मिलने का chances होता है छटा है incentive for active market participants and direct referrals यहाँ पर incentive जो दे है active जितने market participants है उनको direct referral यहाँ पर अच्छा कासा profit होता है 7 है यहाँ पर rewards for leadership skills and team buildings यहाँ पर जो लोग team building करते हैं जो team बनाते हैं उसके लिए अच्छा कासा reward है जो यहाँ पर आपको royalty के रूप में दिया जाता है और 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 भी अलगतर रहकर reward यहाँ पर profit मिल सकता है इसके बाद developed by the experience ride BNB team क्योंकि यह project जो develop किया गया है वो काफी जादा market के expert के द्वारत किया गया है तो दोस्तों यह था ride BNB का पूरा plan presentation अगर आपको plan समझ में आया तो video like कर दिजेगा अगर कोई doubts या को query रह गई होगी तो आप मुझे comment box में comment कर दिजेगा कि subject के उपर कौन सा details आप और अच्छे तरीके समझना चाहते हैं उसके उपर मैं अलग से dedicated video बना दूँगा तो आप मुझे comment ज़रू कीजेगा जो भी आपका query और doubt रहेगा वो मैं आपको next video के माध्याम से clear करने को सिस करूँगा तो joining के लिए तैयारी कर लिजे trust wallet को download कर लिजे या फिर जो भी debt wallet या decentralized को use करते हैं उसको download कर लिजे उसमें से opbnb mainnet का जो भी आपके पास coins है जो भी आप invest करना चाहते हैं उतना fund आप available कर लिजे link से खुद join होके जो भी आपकी team है उसको join करा दिजे क्योंकि ये system काफी fast grow होने वाला है और काफी fastly आपके wallet में bnb भरने वाले हैं तो ऐसे में ये option आपको miss नहीं करना चाहिए बाकी कोई और आपको query हो तो मुझे comment कर दिएगा बाकी अगर आप इस channel में नहीं है चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दिएगा और मिलते हैं नेक्स वीडियो के लिए तब तर थैंक्स, टेक केर, बाबाए